पुरस्कार, ऐप्स और पोर्टल तथा रक्षा और प्रौद्योगिकी से संबंधित प्रश्न हमारे एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। तो इस जो है वीडियो में हम लोग जनवरी 2023 माह में जो भी महत्वपूर्ण पुरस्कार प्रदान किए गए हैं, जो भी ऐप्स और पोर्टल लॉन्च हुए हैं और रक्षा और प्रौद्योगिकी से संबंधित जो भी प्रश्न हैं उनको देखेंगे। हम लोग जनवरी 2023 का आपका category wise monthly current affairs कर रहे हैं और ये हमारा पांचवा पार्ट है। इसके पहले के चार पार्ट्स आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं जनवरी 2023 माह में जो आपके महत्वपूर्ण पुरस्कार प्रदान किए गए हैं उनसे संबंधित प्रश्नों को। पहला हमारा है केरल राज्य के द्वारा पहला K R Gauri Amma national award 2022 किसे प्रदान किया गया? तो किसने दिया है? केरल राज्य ने दिया है। अवार्ड का नाम क्या है? K R Gauri Amma national award और ये प्रदान किया गया डॉक्टर एलिडा ग्वेरा को। और ये कहाँ की हैं? तो ये आपके क्यूबा की हैं, ठीक है। एलिडा ग्वेरा कहाँ की हैं? क्यूबा की हैं। इन्हें K R Gauri Amma national award 2022 प्रदान किया गया केरल राज्य के द्वारा। नेक्स्ट हमारा है, किस राज्य के जग मिशन को दूसरी बार UN habitat world habitat award प्रदान किया गया? तो UN habitat world habitat award किसे प्रदान किया गया? तो ये प्रदान किया गया है जग मिशन को। और ये जग मिशन किस राज्य का जो है एक योजना है? तो ये आपके ओडिशा राज्य की योजना है आपका जग मिशन, ठीक है। इसे वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड प्रदान किया गया। एफ एस एस ए आई संस्था के द्वारा उत्तर प्रदेश के किस रेलवे स्टेशन को फाइव स्टार रेटिंग प्रमाणन के साथ ईट राइट स्टेशन से सम्मानित किया गया? तो याद रखना ये फाइव स्टार रेटिंग प्रमाणित किया गया है, ठीक है। कौन सा स्टेशन है? तो वाराणसी कैंट रेलवे स्टेशन जो है इसे फाइव स्टार रेटिंग प्रमाणन के साथ ईट राइट स्टेशन घोषित किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या है, असम सरकार के द्वारा किसे 2022-23 के लिए राज्य का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार जिसका नाम क्या है? असम वैभव, ठीक है। तो असम वैभव ये क्या है? सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है किस राज्य का? तो असम राज्य का, ठीक है। तो असम राज्य के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार का नाम है असम वैभव। और 2022-23 के लिए किसे प्रदान किया गया? तो ये दिया गया डॉक्टर, डॉक्टर तपन सैकिया को, जो कि एक कैंसर विशेषज्ञ हैं, ठीक है ना। कैंसर के अध्ययन को क्या कहा जाता है? अगर आपको पता हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। नेक्स्ट हमारा अवार्ड है हार्वर्ड लॉ स्कूल के द्वारा वैश्विक नेतृत्व के लिए पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो हार्वर्ड लॉ स्कूल इसने जो है वैश्विक नेतृत्व के लिए पुरस्कार दिया है जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ को। तो जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ के बारे में आपको पता ही है, ठीक है ना। तो ये आपके सुप्रीम कोर्ट के क्या है, मुख्य न्यायाधीश, इन्हें दिया गया है वैश्विक नेतृत्व के लिए ग्लोबल पुरस्कार हार्वर्ड लॉ स्कूल की तरफ से। अब देखते हैं गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2023 और इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट रहा वो आपका रहा बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग।
ये अवार्ड प्रदान किया गया नाटू नाटू को और आर आर फ़िल्म का ये जो है आपका सॉन्ग था और ये अवार्ड प्रदान किसे किया गया ये भी आप याद रखेंगे, एम एम कीरवानी, और इन्होंने ही ये संगीत दिया था नाटू नाटू सॉन्ग के लिए, ठीक है ना। आर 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 फ़िल्म में एम एम कीरवानी ने संगीत दिया था, ठीक है। सर्वश्रेष्ठ टीवी श्रृंखला चुना गया एबट एलिमेंट्री को। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता चुने गए केविन कास्टनर येलो स्टोन के लिए। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक चुने गए आपके स्टीवन स्पीलबर्ग द फेबलमेंस के लिए। और सर्वश्रेष्ठ गैर अंग्रेजी भाषा फिल्म आपकी अर्जेंटीना थी 1985, ठीक है। तो आप मेनली आप याद रखना बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग के लिए आप संगीतकार का नाम याद रखना एम एम कीरवानी को दिया गया। नाटू नाटू फ़िल्म, नाटू नाटू सॉन्ग है आर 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 फ़िल्म के लिए गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2022। अगला हमारा है फ़िल्म आर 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 को किस श्रेणी में क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया? तो बेस्ट सॉन्ग के लिए भी दिया गया, इस, इसमें भी आपका क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड 2023। इसके अलावा बेस्ट फॉरेन लैंग्वेज फ़िल्म का भी क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड किसे दिया गया? आर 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 फ़िल्म को, ठीक है ना। वर्ष 2022 के लिए देश के नंबर वन पुलिस थाने का पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो 2022 के लिए देश के नंबर वन पुलिस थाने का जो पुरस्कार है ये प्रदान किया गया है अस्का थाना, और ये कहाँ पे है? तो ये उड़ीसा के गंजाम जिले में स्थित है, ठीक है। तो 2022 के लिए भारत का जो है नंबर वन पुलिस थाना का अवार्ड किसे प्रदान किया गया? तो ये अस्का थाना को प्रदान किया गया है, गंजाम जिला उड़ीसा को, ठीक है। याद रखिएगा ये वाला आपका ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। महाराष्ट्र सरकार के द्वारा पहला डॉक्टर पतंगराव कदम पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? तो डॉक्टर पतंगराव कदम पुरस्कार ये दिया गया अदार पूनावाला को। तो अदार पूनावाला का नाम आप किस कंपनी से संबंधित जानते हैं? तो आप लोग को अगर पता हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। तो इन्हें महाराष्ट्र सरकार के द्वारा डॉक्टर पतंगराव कदम पुरस्कार प्रदान किया गया। न्यूयॉर्क में आयोजित इकहत्तरवां मिस यूनिवर्स 2022 किससे चुना गया? तो इकहत्तरवां जो है ये प्रतियोगिता हो रहा था, आयोजित कहाँ पे हो रहा था? तो न्यूयॉर्क में, और अमेरिका की ही बोनी गैब्रियल को जो है इसमें मिस यूनिवर्स 2022 चुना गया है, ठीक है। तो बोनी गैब्रियल, गैब्रियल अमेरिका की हैं, इन्हें जो है इकहत्तरवां मिस यूनिवर्स 2022 के लिए चुना गया। महाराष्ट्र में आयोजित अजंता एलोरा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल में किस फिल्म को गोल्डन कैलासा अवार्ड, ठीक है, तो ये अवार्ड का नाम याद रखना, गोल्डन कैलासा अवार्ड ये दिया गया। तो ये दिया गया नानेरा फिल्म को, और नानेरा एक राजस्थान की फिल्म है, ठीक है, राजस्थानी फिल्म है नानेरा, इसे जो है गोल्डन कैलासा अवार्ड दिया गया अजंता एलोरा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल में। ओके, अगला हमारा है तमिलनाडु मर्केंटाइल बैंक लिमिटेड को सर्वश्रेष्ठ लघु बैंक पुरस्कार 2022 से किसके द्वारा सम्मानित किया गया? तो नितिन गडकरी ने सम्मानित किया है। आप याद रखना किस बैंक का नाम, तमिलनाडु मर्केंटाइल बैंक लिमिटेड को, और कौन सा अवार्ड दिया गया? सर्वश्रेष्ठ लघु बैंक पुरस्कार। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, ये नहीं कि किसने दिया, ये आप नहीं भी याद रखेंगे चलेगा, लेकिन सर्वश्रेष्ठ लघु बैंक का पुरस्कार तमिलनाडु मर्केंटाइल बैंक लिमिटेड को प्रदान किया गया नितिन गडकरी के द्वारा। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर के द्वारा वैज्ञानिक श्रेणी के अंतर्गत इंडियन अचीवर्स अवार्ड 2022 किसे प्रदान किया गया? तो आर विष्णु प्रसाद को ये अवार्ड दिया गया, ठीक है ना। किस श्रेणी में दिया गया? तो वैज्ञानिक श्रेणी में। तो श्रेणी भी आपको याद रखना है, श्रेणी के अंदर वैज्ञानिक श्रेणी के अंतर्गत इंडियन अचीवर्स अवार्ड 2022 किसको दिया गया? तो ये दिया गया आर विष्णु प्रसाद को। अब देखिए अगला हमारा है सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2023 संस्थागत श्रेणी में किसे प्रदान किया गया? तो ये आपके सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर यानी कि 23 जनवरी को दिया जाता है सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार, और ये दिया गया उड़ीसा राज्य का जो आपदा प्रबंधन प्राधिकरण है इसके। इसके अलावा लुंग फेई फायर स्टेशन जो कि कहाँ पे है, मिजोरम में है, इन दोनों को जो है आपका सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया। तो उड़ीसा राज्य के आपदा प्रबंधन प्राधिकरण को और लुंग फेई फायर स्टेशन जो कि कहाँ पे है, मिजोरम राज्य में स्थित है। नेक्स्ट हमारा है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा 11 बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार प्रदान किए गए। ठीक है, किसने दिए हैं? राष्ट्रपति ने दिए हैं, 11 बच्चों को दिए हैं, ये नंबर याद रखिएगा। और इसकी पुरस्कार राशि कितनी होती है? तो राशि होती है 1 लाख रुपए। कितने बच्चों को दिया, इंपॉर्टेंट है, 11 बच्चों को दिया गया है प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार। ओके, पद्म पुरस्कार अभी हाल ही में प्रदान किए गए, तो याद रखना कि इस वर्ष भारत रत्न किसी को भी नहीं दिया गया। ठीक, पद्म पुरस्कार 2023 जो है इसमें भारत रत्न किसी को नहीं दिया गया। पद्मश्री पुरस्कार जो होते हैं ये इक्यानवे लोगों को पद्मश्री पुरस्कार प्रदान किए गए। पद्म भूषण पुरस्कार कुल 9 लोगों को प्रदान किए गए और पद्म विभूषण पुरस्कार कुल 6 लोगों को प्रदान किए गए। और ये पद्म विभूषण किन्हें किन्हें प्रदान किए गए, इन 6 लोगों के नाम आपका इंपॉर्टेंट हो सकता है, इसे आप ध्यान रखेंगे। पद्म विभूषण 6 लोगों को कौन कौन से हैं ये? श्रीनिवास वर्धन, इन्हें विज्ञान और इंजीनियरिंग के क्षेत्र में मिला, ठीक है ना, यूएसए के हैं। बालकृष्ण दोषी को जो है वास्तुकला यानी कि आर्किटेक्चर के क्षेत्र में मिला है। जाकिर हुसैन को कला के क्षेत्र में मिला है। एस एम कृष्णा को जो है ये आपके सार्वजनिक मामलों के मामले में मिला है, यानी कि ये कोई नेता होंगे। दिलीप महालनोबिस ये जो है इन्हें जो है मेडिकल के लिए मिला है, ठीक है ना। और मुलायम सिंह यादव इन्हें भी सार्वजनिक मामले के लिए दिया गया। तो ये आपके छः पद्म विभूषण हैं, ये छः पद्म विभूषण आप ध्यान रखेंगे, तीन चार बार देखेंगे आपको ध्यान रहेगा।
आईजीबीसी के द्वारा किस रेलवे स्टेशन को ग्रीन रेलवे स्टेशन प्रमाणन की प्लेटिनम रेटिंग से सम्मानित किया गया? तो ग्रीन रेलवे स्टेशन का सर्टिफिकेशन किसे दिया गया? तो ये दिया गया विशाखापत्तनम रेलवे स्टेशन को, ठीक है ना। इंडियन ग्रीन बिल्डिंग कांग्रेस इसका जो है फुल फॉर्म होता है आईजीबीसी का, ठीक है ना। इसने green station radio green railway station certification किसे दिया है? तो ये दिया गया आपके विशाखापत्तनम रेलवे स्टेशन को। तो ग्रीन रेलवे स्टेशन इसकी जो है प्लेटिनम रेटिंग दी गई इसे, ओके। आईसीसी अवार्ड अभी हाल ही में प्रदान किए गए, तो याद रखना आईसीसी अवार्ड इंपॉर्टेंट होते हैं। आप याद रखना कि सर्वश्रेष्ठ टी ट्वेंटी क्रिकेटर किसे चुना गया? तो ये चुना गया है आपके सूर्य कुमार यादव को। टी ट्वेंटी महिला क्रिकेटर कौन चुनी गई? तो ये है आपकी तहालिया मैकग्रॉथ, तो ये कहाँ की हैं? तो ऑस्ट्रेलिया की हैं। आईसीसी पुरुष test cricketer of the year, तो टेस्ट क्रिकेटर की बात हो रही है, तो टेस्ट क्रिकेटर चुना गया आपका बेन स्टोक्स के, जो कि आपके इंग्लैंड के हैं। और आईसीसी पुरुष में one day cricketer of the year किसे चुना गया? और इसी जो one day cricketer of the year होता है, इसे इसी को जो है गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी भी कहा जाता है। और ये चुना गया बाबर आजम को, ठीक है, आपके आईसीसी के सर्वश्रेष्ठ पुरुष क्रिकेटर ऑफ द ईयर हैं ये। और आईसीसी की महिला की one day cricketer of the year कौन चुनी गई? तो ये चुनी गई नेट सीबर, जो कि इंग्लैंड की हैं, ठीक है ना। इमर्जिंग महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर कौन चुनी गई? तो इमर्जिंग महिला क्रिकेटर ईयर आपकी रेणुका सिंह चुनी गई, भारत की हैं। स्पिरिट ऑफ द क्रिकेट किसे दिया गया? तो स्पिरिट ऑफ द क्रिकेट का अवार्ड दिया गया आसिफ शेख को, जो कि किस देश के खिलाड़ी हैं? तो ये आपके नेपाल देश के खिलाड़ी हैं, ठीक है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, किस देश ने महिला क्रिकेटरों को सम्मानित करने के लिए डेबी हॉकले मेडल पर प्रदान करने की घोषणा की है? तो डेबी हॉकले मेडल ये महिला क्रिकेटरों को दिया जाएगा न्यूजीलैंड के द्वारा। और पुरुषों के लिए कौन सा अवार्ड है? तो रिचर्ड हेडली मेडल जो है ये पुरुषों को दिया जाता है, याद रखेंगे। और डेबी हॉकले मेडल स्टार्ट किया गया है न्यूजीलैंड में महिला क्रिकेटरों को सम्मानित करने के लिए। अगला हमारा है, न्यायाधीशों के एक पैनल द्वारा गणतंत्र दिवस परेड की सर्वश्रेष्ठ झांकी किसे घोषित किया गया? तो गणतंत्र दिवस परेड में जो झांकियां शामिल हुई थी उसमें सर्वश्रेष्ठ झांकी दिया गया किसे? उत्तराखंड की झांकी को, ठीक है। और ये किसने चुना? न्यायाधीशों के एक पैनल ने चुना है। जबकि माई जीओवी जो पोर्टल है उस पर सर्वश्रेष्ठ झांकी जो है लोग वोट वोट करते हैं, और लोगों ने किसे वोट किया? तो गुजरात को, ठीक है। तो माई जीओवी पोर्टल पर सर्वश्रेष्ठ झांकी जो है गुजरात की झांकी को चुनी गई। जबकि आपका गणतंत्र दिवस परेड में जो सर्वश्रेष्ठ झांकी चुनी गई न्यायाधीशों के पैनल द्वारा, वो आपकी उत्तराखंड की झांकी थी, ठीक है। तो ये हमारे महत्वपूर्ण पुरस्कार थे। अब हम देखेंगे जनवरी माह में जो आपके महत्वपूर्ण ऐप्स और पोर्टल लॉन्च हुए हैं उनके बारे में। किस संस्थान के द्वारा स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम, जिसका नाम क्या रखा गया है, B H A R O S, यानी कि भार ओ एस, आप भारत ओ एस कह सकते हो, ठीक है ना। तो ये आपका स्वदेशी तरीके से निर्मित मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है। इसे बनाया किसने? तो आई I T Madras ने इसको जो है क्या किया है, विकसित किया है, इसको डेवलप किया है।
अगला हमारा है गणतंत्र दिवस और स्वतंत्रता दिवस समारोह के पास के लिए, जो भी आपके पास जो है दिए जाते हैं गणतंत्र दिवस समारोह और स्वतंत्रता दिवस समारोह में, वहाँ पर आप पास पास को जो है प्राप्त करने के लिए एक पोर्टल लॉन्च किया गया और इस पोर्टल का क्या नाम है? तो इस पोर्टल का नाम है आमंत्रण प्रबंधन पोर्टल, ठीक है। तो आमंत्रण प्रबंधन पोर्टल दिया गया है, प्रदान किया गया, स्टार्ट किया गया है, ठीक है, स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्र दिवस पर पास जो है प्रदान करने के लिए। नेक्स्ट हमारा है 9 जनवरी 2023 को कौन सा 24/7 यानी कि 24 घंटे और सातों दिन सबसे तेज भुगतान ऐप लॉन्च किया गया? तो ये ऐप का नाम है पे रूप, ठीक है। तो पे रूप नाम का एक एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है, ठीक है ना, जो कि आपका सबसे तेज भुगतान ऐप होगा। ओके, वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल के द्वारा स्टार्टअप मेंटरशिप के लिए कौन सा पोर्टल प्रारंभ किया गया? तो स्टार्टअप में स्टार्टअप्स जो आपके होते हैं उनको मेंटरशिप प्रदान करने के लिए एक पोर्टल स्टार्ट किया गया जिसका नाम है मार्ग पोर्टल। किसने स्टार्ट किया? तो वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने। तो ये मार्ग पोर्टल किस लिए है ये भी आप जरूर याद रखना, स्टार्टअप्स को मेंटरशिप प्रदान करने के लिए स्टार्ट किया गया है। ओके, नेक्स्ट हमारा है हाल ही में लॉन्च ई निरीक्षण सॉफ्टवेयर के माध्यम से किन क्षेत्रीय भाषाओं में उच्चतम न्यायालय के निर्णयों का अनुवाद किया जाएगा? तो उच्चतम न्यायालय के निर्णय इंग्लिश, इंग्लिश में आते हैं, ठीक है। अब जो है इसे हिंदी, तमिल, गुजराती और ओडिया में उपलब्ध कराया जाएगा। किस सॉफ्टवेयर के द्वारा? तो ई निरीक्षण सॉफ्टवेयर के माध्यम से जो है इन्हें इन क्षेत्रीय भाषाओं में उपलब्ध कराया जाएगा, ठीक है। हिंदी, तमिल, गुजराती और ओडिया, चारों लैंग्वेज का नाम याद रखना क्योंकि ये क्वेश्चन आपसे उच्चतम न्यायालय से संबंधित है तो आपसे पूछा जा सकता है। केंद्र सरकार द्वारा यूविन पोर्टल किस उद्देश्य से लॉन्च किया गया? तो यूविन पोर्टल जो है ये इस पर जो है गर्भवती महिलाएँ अपना पंजीकरण कर सकती हैं, जो आपका यूविन पोर्टल है इस पर उनके प्रसव का रिकॉर्ड भी रखा जाएगा और उन्हें जो टीकाकरण है इसकी भी जानकारी डिजिटली रूप से मिलेगी, कब जो है कौन सा टीका लगवाना है वो ऑटोमेटिक उनके पे मैसेज आएगा, ठीक है ना। तो ये कौन सा पोर्टल है? यूविन पोर्टल। नेक्स्ट हमारा है केंद्रीय बंदरगाह, नौवहन और राजमार्ग मंत्रालय के राष्ट्रीय लॉजिस्टिक पोर्टल को किसने लॉन्च किया? तो याद रखना कि ये आपका राष्ट्रीय लॉजिस्टिक पोर्टल ये मरीन के नाम से, मरीन, मरीन के लिए लॉन्च किया गया है और इसे लॉन्च किया गया किसने, किसके द्वारा? तो सर्बानंद सोनोवाल के द्वारा, ठीक है। राष्ट्रीय लॉजिस्टिक पोर्टल केंद्रीय बंदरगाह, नौवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने इसे प्रारंभ किया है। तो ये महत्वपूर्ण ऐप्स और पोर्टल्स थे जो भी आपके जनवरी माह में लॉन्च हुए। अब देखते हैं रक्षा संबंधित करंट अफेयर्स यानी डिफेंस से संबंधित करंट अफेयर्स को।
भारत के द्वारा किस देश की नौसेना के साथ वरुण नाम का एक द्विपक्षीय अभ्यास के 21वें संस्करण का आयोजन किया गया? तो जो आपका वरुण युद्ध अभ्यास होता है ये किसके किसके मध्य होता है? फ्रांस और इंडिया के मध्य में होता है, ठीक है ना। तो याद रखना फ्रांस और इंडिया के मध्य में होता है आपका वरुण युद्ध अभ्यास। और ये किसका युद्ध अभ्यास है? तो नौसेना का युद्ध अभ्यास है, इसके 21वें संस्करण का आयोजन किया गया है, ठीक है। अगला हमारा है, हाल ही में एफपीवी श्रृंखला का अंतिम पोत आईसीजीएस कमला देवी को कहाँ कमीशन किया गया? तो आईसीजीएस कमला देवी ये आपका एफपीवी श्रृंखला का जो है अंतिम पोत है और इसे कमीशन किया गया है कहाँ से? कोलकाता से, ठीक है। नाम याद रखना, आईसीजीएस कमला देवी को कमीशन किया गया कोलकाता से। हाल ही में किन देशों के बीच पहला संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास साइक्लोन फर्स्ट जो है, इसका नाम है साइक्लोन फर्स्ट, और ये जैसलमेर राजस्थान में आयोजित किया गया। तो मिस्र जो है आपको पता है कि इस अभी जो है भारत का साझेदार बना है, भारत के जो है गणतंत्र दिवस में भी आया था, और भारत और मिस्र के मध्य में पहली बार संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास हुआ कहाँ पे? जैसलमेर राजस्थान में, जिसका नाम क्या था? Cyclone one. ओके। हाल ही में टाटा बोइंग एरोस्पेस ने पहली बार भारतीय सेना के लिए कौन सा हेलीकॉप्टर डिलीवर किया है? तो भारतीय सेना के लिए ये बोइंग आपकी अमेरिका की कंपनी है, टाटा आपकी इंडिया की कंपनी है, इन दोनों ने मिलकर के A H sixty four Apache helicopter का निर्माण किया है और ये भारतीय सेना को सौंपा है A H sixty four Apache helicopter. Tata Boeing aerospace ने भारतीय सेना को सौंपा है, एक हेलीकॉप्टर है। ओके। प्रोजेक्ट 75 के तहत भारतीय नौसेना में किस स्कॉर्पियन पनडुब्बी को शामिल किया गया अभी हाल ही में? तो आईएनएस वागीर, ठीक है। प्रोजेक्ट 75 के तहत आपको पता है कि छः जो है पनडुब्बियाँ बनाई जा रही हैं और इसमें अभी पांचवी जो पनडुब्बी थी इसको शामिल किया गया जिसका नाम है आईएनएस वागीर। अभी एक और शामिल किया जाएगा जिसका नाम क्या है? आईएनएस वागसीर। इसे अभी शामिल नहीं किया गया, इसे अभी बाद में शामिल किया जाएगा। अभी जो शामिल हुआ है वो है आपका आईएनएस वागीर। किस क्लास की पनडुब्बी है? तो स्कॉर्पियन क्लास की पनडुब्बी है, याद रखिएगा। भारतीय नौसेना, थल सेना, वायुसेना, इन तीनों के द्वारा, ठीक है ना, ये तीनों जो है, इन तीनों के द्वारा वार्षिक, द्विवार्षिक जो है, यानी कि दो वर्षों में एक बार ये भारत की थल सेना, नौसेना, वायुसेना, इनका मेगा अभ्यास होता है जिसका नाम क्या है? एम्फेक्स 2023। तो एम्फेक्स 2023 दो वर्षों में एक बार होता है तीनों सेनाओं के द्वारा, भारत की तीनों सेनाओं के द्वारा। और इसका आयोजन इस वर्ष कहाँ किया गया? तो इसका आयोजन किया गया काकीनाडा, आंध्र प्रदेश। तो अम्फेक्स याद रखना आप लोग, अम्फेक्स जो आपका युद्धाभ्यास है ये भारत की ही तीनों सेनाओं के मध्य में किया जाता है और 2023 में कहाँ पे किया गया? काकीनाडा, आंध्र प्रदेश में। वायुसेना द्वारा पूर्वोत्तर भारत में किस अभ्यास के आयोजन की घोषणा की गई? तो वायुसेना द्वारा पूर्वोत्तर भारत में प्रलय नाम का एक अभ्यास की घोषणा की गई। तो जो प्रलय अभ्यास है ये आपके पूर्वोत्तर भारत में किया जाएगा, ठीक है। किसका जो है अभ्यास है? तो ये वायुसेना का अभ्यास है।
भारतीय नौसेना द्वारा हिंद महासागर में कौन सा द्विवार्षिक युद्धाभ्यास आयोजित किया गया? तो याद रखना, अभी आपने देखा था क्या, एम्फेक्स देखा था, ठीक है ना। तो एम्फेक्स कि, किसका था? तो एम्फेक्स तो आपके भारत की तीनों सेनाओं का था, लेकिन ये क्या है आपका ट्रोपेक्स, ठीक है। ट्रोपेक्स 2023 ये केवल भारतीय नौसेना का है। ये भी दो वर्षों में एक बार युद्धाभ्यास आयोजित किया जाता है ट्रोपेक्स का, ठीक है। तो ट्रोपेक्स जो है ये केवल भारतीय नौसेना का है। जो ये आपका अम्फेक्स था ये भी दो वर्ष में आयोजित किया जाता है एक बार, और ये भारत की तीनों सेनाओं का जो है युद्धाभ्यास है, ठीक है। तो एम्फेक्स और ट्रोपेक्स दोनों आप ध्यान रखेंगे। तो ये कुछ जो है रक्षा संबंधी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स थे। अब देखते हैं टेक्नोलॉजी यानी कि प्रौद्योगिकी से संबंधित जनवरी माह में क्या करंट अफेयर्स बने हमारे। डीआरडीओ के द्वारा कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल पृथ्वी टू का परीक्षण कहाँ से किया गया? तो पृथ्वी टू का परीक्षण अभी हाल ही में डीआरडीओ ने किया है। ये कम दूरी की आपकी बैलिस्टिक मिसाइल है और इसे उड़ीसा के तट से जो है परीक्षण किया गया है पृथ्वी टू मिसाइल का। वर्ष 2025 तक मौसम के सटीक पूर्वानुमान के लिए पूरे देश में डॉपलर वेदर रडार नेटवर्क स्थापित करने की घोषणा किसके द्वारा की गई? तो डॉपलर वेदर रडार नेटवर्क ये पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के द्वारा जो है स्थापित किया जाएगा। कब तक स्थापित किया जाएगा? तो 2025 तक, ठीक है। मौसम का सटीक पूर्वानुमान लगाने के लिए पूरे देश में डॉपलर वेदर रडार नेटवर्क स्थापित करेगा पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय। नासा के द्वारा परमाणु थर्मल रॉकेट इंजन बनाने के लिए कौन सी परियोजना को प्रारंभ करने की घोषणा की गई है? तो नासा जो है अब परमाणु थर्मल रॉकेट इंजन बनाएगी, ठीक है, परमाणु तापीय रॉकेट इंजन, और इस मिशन का नाम रखा गया है ड्रेको मिशन, ठीक है। तो ड्रेको मिशन किसका है? तो ये आपके नासा का मिशन है, ड्रेको मिशन। हाल ही में ब्रेन लाइक कंप्यूटिंग के लिए आर्टिफिशियल सिनेप्स का आविष्कार किस देश के द्वारा, किस देश के वैज्ञानिकों द्वारा किया? तो भारत और ऑस्ट्रेलिया ने मिलकर जिस जो ब्रेन की तरह आपका, जिस तरह से आपका ब्रेन काम करता है उस तरह से कंप्यूटिंग का विकास किया गया है। इसके लिए आर्टिफिशियल सिनेप्स का आविष्कार किया, किसने किया? तो भारत और अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया ने इसको मिलकर किया है, ठीक है। भुगतान की आधुनिक प्रणाली टी प्लस वन सेटलमेंट, तो टी प्लस वन सेटलमेंट ये किससे संबंधित है? शेयर बाजार से संबंधित है, ध्यान रखिएगा। T plus one settlement share बाजार से संबंधित है, और शेयर बाजार को जो है कंट्रोल कौन सी संस्था करती है? तो ये आपकी कौन सी है? तो सेबी जो होता है ये आपका कंट्रोल करता है शेयर बाजार को, ठीक है ना। तो भुगतान की जो टी प्लस वन सेटलमेंट तकनीक है ये आपके शेयर बाजार से संबंधित है, याद रखेंगे आप। तो ये हमारे महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स थे, ठीक है। तो जिसमें हमने रक्षा प्रौद्योगिकी और जो है और पुरस्कारों के बारे में देखा। तो उम्मीद करता हूँ कि चीज़ें आपको अच्छी लगी होंगी। तो आप यहाँ पे जितनी चीज़ें लिखी हैं ये आप कर सकते हैं, करना चाहें तो। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।